जो वेक्ति बदले की भावना रखता है जरासल वो अपने ही गाओं को हरा भरा रखता है एक इंसान गुसे में अपना मुझ खोल लेता है और आखें बंद रखता है गुसा एक तरह का पागलपन है गुसा बेवकूफ के दिल में ही बसता है गुसा एक ऐसी हवा है जो बुद्धी के दियें को बुझा देती है कोई भी गुसा हो सकता है लेकिन ये करना आसान है लेकिन सही इंसान पे, सही टाइम में, सही लीमिंट पे, सही रीजन से, सही तरीके से सबके बसके बाद नहीं है किसी पर गुसा होना हो गुस्से के reason की comparison में उसके result हमेशा खराब होती है गुस्से को पाले रखना एक गरम कोईले को किसी और कोई फेकने के नियत से पकड़े रहने के जैसा है इससे आपका ही हाथ जलता है गुस्से पे अगर काबू न किया जाए तो जिस चोट के कारण आया हो उससे कही जादा नुक्सान पहुचा देता है माचिस की तीली किसी दुसरी चीश को जलाने से पहले पहले वो खुद को जला दी है इसी तरह गुस्सा पहले आपको बरबात करता है फिर दूसरों को गुस्सा हमेशा गुस्सा करने वालों को सबसे जादा नुक्शान पजाता है बजाए उसके जिस पर वो गुस्सा होता है गुस्सा आने पर चिलाने के लिए ताकत चाहिए लेकिन गुसा आने पर चुप रहने के लिए उससे बहुत ज़्यादा ताकत चाहिए गुसे में बोला गया हर एक सब इतना जाला जहिला बन जाता है कि आपके जिंदगी के हर सारी प्यारी बातों को एक मिनट में सिर्फ एक मिनट में खत्म कर देता है गुसा एक चालाग चीज़ है सिर्फ वो कमजोर लोगों पर ही निकलता है अगर आप सही है तो आपको गुसा होने की जरूरत नहीं मगर आप गलत है तो आपको गुसा होने का कोई हक नहीं गुस्सा एक भयानक आग की तरह है जो इंसान इसे बस में कर लेता है और वो उसे पुझा देता है और जो बस में नहीं कर पाता वो उस आग में खुझ जल जाता है गुस्सा एक ऐसी situation है जिसमें जीव दिमाग से ज़्दा काम करती है और ज़्दा चलती है गुस्से में किसी को कुछ जवाब ना दो और बहुत ज़्दा खुछ हने पर किसी से कभी कुछ वदा ना करो और दुखी मन से कभी कुछ फैशला मत करो जैसे उबलते हुए पानी में पर्चाई नहीं देखती वैसे गुसे में इंसान कभी सच नहीं देख सकता दो कोड़ी की बात पर दो करोर का गुसा करना ये फाइदे का सोधा नहीं है आऊ छोड़ दे अपना गुसा हो जाए आबाद गुस्से से गिरे नीचे सब, होगे सब बरबाद आउनाओ का कारागार है, लरो ना तुम्हें जिससे प्यार है गुस्से में ना पूछे पानी मिलती नहीं पना, किसी का भला ना होता इससे ऐसा ये है गुना, जिसकी सजाग भुगते हैं सब गुस्सा थूख दो अप प्यारे, जब तुम सोचोगे दिमाग से, तो मिल जाएगा रब मेरी जिन्दगी में एक इंसान है, जिसको बहुत गुस्सा आता है So guys, मेरी जिन्दगी में एक इंसान है, उसे बहुत गुस्सा आता है तो यह वीडियो उसी को डेडिकेटेड है अगर आपकी भी बलकि उसी को नहीं अगर आपकी भी जिंदिके में कोई भी इंसान हो से बहुत गिस्सा आता हो तो प्लीज उसे शेयर कीजिए कनेक कीजिए और आपको परदा चल दा है कि रिस्तों में बड़ी करवाट हो जाती है तो उसे सॉल्व करीजिए और यही था मेरा एक आज का वीडियो आपको कैसा लगा तो नीचे कमेंट में करके जरूर बताएगा और अभी तो इस नय है हम मिलेंगे नेक्ट वीडियो में और अगर अच्छा लगा और रियली आपको लगता है कि और भी बनाना चाहिए तो प्रिज लाइक कमेंट शेयर और हां सस्क्राइब करना नहीं बूलना शब्राइब करना नहीं बूलना इस भाल नीचानल थांक यू सो बच्क्ट